JK news today में दर्शकों से हम रूबरू करा रहे हैं आज श्री जुगल किशोर शर्मा जी को। जुगल किशोर शर्मा जी किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं हैं। ये इनका सियासी करियर आज से 25-27 साल पहले शुरू हुआ। ये विधायक रहे, मंत्री रहे, कैबिनेट मंत्री रहे और राष्ट्रीय स्तर पर भी इन्होंने गुलाम नबी आज़ाद साहब के साथ बहुत काम किया, अभी भी कर रहे हैं और उनकी जो नई पार्टी बनने जा रही है उसमें इनकी एक अहम भूमिका रहेगी। यहाँ ये भी बताना हम ज़रूरी समझते हैं कि जुगल किशोर जी जब टूरिज़्म मिनिस्टर थे और उसके बाद जब पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर थे, इन्होंने अपने ज़माने में जो काम किए हैं उनकी सराहना आज तक होती है और उन कामों ने एक नई दिशा दी पूरे Jammu Kashmir को, और उस समय तो लद्दाख भी साथ में था, लद्दाख को भी दी। तो आज हम इनसे जानेंगे कि इनका सियासी विचार क्या है और आज़ाद साहब जो कि अब Jammu Kashmir में अपनी पॉलिटिकल कैंपेन लॉन्च कर चुके हैं, पिछले 10-15 दिन वो Jammu Kashmir में रहे, बहुत से इलाकों में गए और सैकड़ों की तादाद में डेलीगेशन से मिले। तो हम ये जानेंगे जुगल किशोर शर्मा जी से, जो उनके बहुत करीबी साथी हैं और कंधे से कंधा मिला के चलते हैं, कि आपकी पार्टी कब बनने जा रही है?
एक तो अरुण जी जय माता की और काफ़ी खुशी हुई कि मैं फर्स्ट टाइम आपके साथ रूबरू हो रहा हूँ डिस्कशन। यहाँ तक आपने जैसे कहा कि आ, क्या इस वक्त स्थिति है कि पार्टी जैसे आज़ाद साहब के बारे में आपने कहा कि आपकी क्या राय है, पार्टी बनानी पड़ी या पार्टी की तरफ हम आगे चल रहे हैं, जो पार्टी आपने खुद ही कहा कि चौदह पंद्रह दिन जो आज़ाद साहब ने यहाँ पे लगाए, मेरे ख्याल उन्होंने लोगों की लोगों को भी चेक किया, हमें भी चेक किया और चौदह पंद्रह दिन के बाद यहाँ से जाने के बाद जो लास्ट पब्लिक मीटिंग हुई अनंतनाग में, उन्होंने खुद ही लोग उनको लोगों को कहा कि मैंने पंद्रह दिन का टूर जहाँ लगाया और मैं खुद भी पार्टी बनाने से पहले आप लोगों से पूछना चाहता था कि क्या मैं पार्टी बनाऊं या ना बनाऊं।
जी।
और उन्होंने बड़े भावुक होकर वहाँ अनंतनाग में जो भाषण दिया, वहाँ उन्होंने कहा कि मुझे लगा कि मैं जब मिनिस्टर बनकर यहाँ आता था, यूनियन सेंटर में मिनिस्टर बनकर आता था, राज्यसभा में जब मिनिस्टर बनकर आता था, सारी राज्यसभा में होकर आता था, या एमपी भी जब इलेक्टेड हुए जब Jammu Kashmir में आता था, तो मुझे नहीं लगता था कि मैं सोचता था कि पावर के साथ, जो उनका कहने का मतलब था कि पावर के साथ लोग जुड़े हुए हैं।
जी। जी।
लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे मौका मिला ढाई साल, तो ढाई साल तो कुछ भी नहीं होते सरकार के अंदर काम करने के। चीफ मिनिस्टर रहा मैं रियासत, यहाँ रियासत Jammu Kashmir के अंदर, तो यहाँ जो काम किए थे लोगों ने, चाहे वो Jammu हो, श्रीनगर हो, लेह हो, सबको रिगार्ड था उन कामों का। तो वो उन्होंने कहा कि जिस वक्त अब हालात ऐसे चेंज हुए दिल्ली के अंदर, तो मुझे भी यहाँ देखा मैंने, तो मैंने कहा कि अगर मैं politics में अगर मुझे इतना समय व्यतीत किया, इतना एक्सपीरियंस है, तो क्यों ना जो लोगों की ख्वाहिश है, जो उन्होंने रीड किया, जो उनका कहना था, तो मैं यहाँ लोगों के नब्ज़ को चेक कर कर फिर मैं पार्टी बनाऊँ। आज मैं जहाँ तक समझता हूँ कि हालांकि उनका मन नहीं था पार्टी से बाहर निकलने का, जो उनकी बातें देख रहे, हम भी एक साल डेढ़ साल से उनको कह रहे थे कि वहाँ पार्टी के अंदर जो इस वक्त आ, हमारी जो पार्टी है, पुरानी पार्टी है, वहाँ जो सिस्टम है उस सिस्टम में हमें भी परेशानी आ रही थी। चार साल से जैसे हम टाइम मांग रहे थे राहुल जी से, तो टाइम नहीं मिल रहा था, एक्स मिनिस्टर जितने भी थे। फिर हम इनकी तरफ देखते थे कि ये ये भी सफोकेशन फील कर रहे थे, लेकिन ये स्टेप नहीं उठा रहे थे बाहर निकलने के लिए। और बहुत सी बातें अटकलें ऐसी लगाई जाती थी जैसे खाम खा की बातें चलती थी। तो मैं कई दफ़ा हम उनसे पूछते थे कि आपको पार्लियामेंट के अंदर प्राइम मिनिस्टर ने जो जिस भाषा में बात की है, तो क्या लगता है, लोग कहते हैं कि आप उनके साथ जुड़े हुए हैं, ऐसी बातें चलती थी। तो बहुत सी बातें उन्होंने क्लियर की हमारे सामने भी, क्योंकि उस पार्टी में हम नहीं जाना चाहते थे। इन सब बातों को देखते हुए आज़ाद साहब ने जिस वक्त जहाँ का टूर लगाया, और जैसे मैं दिल्ली की आपको बात बताऊँ तो हम देखते हैं कि टूर से उन लोगों के दिलों में बसे हुए हैं वो लोग, आप जहाँ मर्जी चले जाओ लोगों के दिलों में बसे हुए हैं, चाहे वो ढाई साल का पीरियड हो या जो भी उनका सिस्टम है काम करने का, चाहे Jammu हो चाहे श्रीनगर हो। दूसरा, उसके बाद हम ये भी सोचते हैं कि अगर उनको कहीं पावर लेनी हो आज की डेट में, मैं और आप भी जानते हैं, अगर उनको पावर लेनी हो तो जहां हाउस के अंदर ओपनली प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि आप एक मटेरियल है हिंदुस्तान का, नेशनल लेवल पे उन्होंने कहा कि आप मटेरियल है, तो अगर आपको कोई नहीं एडजस्ट करता, ओपन ऑफर, उन्होंने कहा आपको हम ले लेते हैं।
जी जी, कहा था, राइट है, हाँ। हम्म।
आज देखो यहाँ पर एसटी बरादरी का एक आदमी एडजस्ट हुआ है, तो पावर के लिए गया है ना अपने लिए, तो इसको क्या ये तो जा सकते हैं दफ़ा।
जी
और हमारी पार्टी के लोग कहते थे, कई दफ़ा हम सुनते थे कि ये ये वाइस प्रेसिडेंट बन जाएंगे। अब देखो आप जुगल जी, आप वाइस प्रेसिडेंट बन जाएंगे। कई दफ़ा कहते थे नहीं जनाब ये प्रेसिडेंट ऑफ india बन जाएंगे, ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ india बन जाएंगे।
जी।
तो बहुत सी अटकलें वो बाहर का बाहर वाले नहीं लगाते थे। बाहर वाले बाहर वाले जिस वक्त इनको वहाँ पार्लियामेंट के अंदर जब इनकी बातें सुनते थे, जिस तरीके से जोश के साथ ये बोलते थे, मेरे ख्याल अपोजिशन में कोई नहीं बोलता था। आप देख लीजिए पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस में जिस दम के साथ बोले हैं।
ना, पोजीशन में कोई नहीं होगा। ठीक।
तो आज मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें अगर हम देखें तो आज पावर लेना उसके लिए मुश्किल नहीं है वहाँ जाने के लिए। अगर यहाँ स्टेट के इलेक्शन को एक साइड पर रखिए आप, अगर राज्यसभा में जाना हो तो वहाँ दिल्ली में वहाँ से भी मिल सकती है, दूसरी पार्टी में दे देती हैं। लेकिन जो उनके ख्यालात मैंने देखे हैं, जो हम महसूस करते हैं, लेकिन मैं यहाँ तक समझता हूँ कि सबसे बड़ी जो पार्टी की गलती है, हमारी पार्टी जो पुरानी है उसकी गलती है। ये एक आज़ाद साहब की नहीं है। जब से मैंने बीस पच्चीस साल का आपने जिक्र किया, जब से मैं politics में देख रहा हूँ, यहाँ जितने पीसीसी प्रेसिडेंट बने आज तक हमने देखे हैं, लेकिन इतने कैपेबल कोई उस उस ढंग के नहीं बने। ये उनको चलाते रहे हैं जो मैंने देखा है। फिर खुद भी पीसीसी प्रेसिडेंट बनकर आए।
और कई दफ़ा चर्चा ऐसी होती थी, हम देखते थे कि ये जितना पेन लेते थे 2002 को अगर आप नोट करें तो मैं एक दफ़ा डोडा जा रहा था इनके साथ, जैसे हम टूरिंग करते थे, तो 2002 में वहाँ पर खड़े होकर सब्जी की दुकान से उठाकर किसी को कहते ये जनाब ब्लॉक प्रेसिडेंट है, तो ये चेक कर लेते थे उसको।
जी। जी। हम्म।
उसको एक जगह पे ब्लॉक प्रेसिडेंट, दूसरी जगह वो पूछते अच्छा आप कब से हो, क्या करते हो, ब्लॉक प्रेसिडेंट में आपने क्या किया, आप कैसे लोगों के बीच में जाते हो। वो खुद कहता नहीं जनाब मैं अभी सभी सब्जी की दुकान से उठकर यहाँ आया हूँ। तो मैं यहाँ तक समझता हूँ कि आज जो आपने मुझसे पूछा है, मैं उस सिलसिले में आपसे कहूँगा, एक तो पार्टी का खुद का कसूर है दिल्ली वालों का कि जितने यहाँ पीसीसी प्रेसिडेंट रहे हैं, अच्छे हैं बुरे हैं, मैंने हमने सबसे काम किया है, लेकिन ये जो 2014 से लेकर आठ सात साल का पीरियड रहा है, सबसे गंदा पीरियड रहा है उसमें। मैं उसमें डिटेल में जाऊंगा, ये हुआ वो हुआ वो नहीं है, लेकिन एक कलाकारी होती है प्रेसिडेंटों की, वो दिल्ली में खुश रखते हैं, चाहे वो सैफुद्दीन सोज थे वो दिल्ली को खुश रखते थे, आज़ाद साहब के साथ खिलाफ भड़का कर, मीर आया इसने भी वहाँ खुश रखा, दिल्ली वालों को गुमराह किया, चाहे यहाँ पर जाती हैं कि लोग चले गए पार्टियाँ छोड़कर। दिल्ली में एक ऐसी चीज़ है कि जो दिल्ली की वहाँ सिस्टम है वो वहाँ मिसगाइडेड होते हैं। अब जैसे मान लीजिए पचास साल पार्टी को इन्होंने दिए हैं, चाहे दुख हर दुख के समय में खड़े रहे हैं, इंदिरा जी की डेथ के ऊपर उस फैमिली के साथ है, राजीव जी की डेथ के साथ उस फैमिली के साथ है, संजय गांधी जी की फैमिली के साथ जब संजय गांधी जी की डेथ हुई तब उनके साथ है। इन सब चीज़ों को देखते हुए कई दफ़ा मैं सोचता हूँ, जैसे वो कहते हैं जनाब ये पार्ट इन्होंने इतना कुछ लिया और इतना नुकसान पार्ट लेने के बाद इन्होंने गलत किया है, हम भी कई दफ़ा सोचते हैं, फिर हम चेक करते हैं यार ये उस फैमिली के साथ तो दुख सुख में खड़ा था। आपने जो पूछा था मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अब उन्होंने सारा एक्सरसाइज कर लिया है, और मैं आपको अपनी बात बताता हूँ स्टेट के अंदर मैं देखता हूँ कि लोगों के मनों में है, लोग कहते हैं कि इसने काम किया और ये काम करेगा, चाहे वो Jammu हो चाहे श्रीनगर हो, भेदभाव उसके जहन में नहीं देखा मैंने। मैं आपको ऐसी ऐसी एग्जाम्पलें सुनाऊंगा कि जब मैं मिनिस्टर रहा उन्होंने ऐसे ऐसे काम किए हैं कि मैं खुद सोचता था कि ये हो सकता है Jammu की फेवर में ना हो, और कई दफ़ा मुझे Jammu की फेवर में डांटा है प्रैक्टिकली। में आप गीता रखो मेरे सामने, मैं कहूँगा कि आप Jammu के हित में, हमें कहते थे आप Jammu के हित में नहीं, kashmir वाले को कहते तुम kashmir के हित में नहीं हो, वहाँ उसको डांटते थे। इनका काम करने का अपना तरीका था। आप रिलीजियस माइंड से आपने जैसे टच किया कि बीस पच्चीस साल से आप मैं यहाँ कर रहा हूँ, मैं आपको आपके बात से सुन रहा था। जैसे ही मैंने 2002 में एमएलए बना तो मेरी एक ख्वाहिश थी, जैसे आप भी जानते हैं कि मैंने शिवखोड़ी बोर्ड बनाऊंगा, शिवखोड़ी को करें। वहाँ उस वक्त यात्रा हार्डली कोई पचास हज़ार साठ हज़ार यात्रा जाती थी शिवखोड़ी के अंदर 2002 से पहले। तो वहाँ हमने क्या किया कि वहाँ रास्ता भी नहीं था जाने के लिए भी, तो हमने वहाँ पर वो क्या किया कि वहाँ कोशिश की कि पेपर वर्क किया कि हम इसको बोर्ड बनाएं। वहाँ विरोध भी बहुत से लोग करते थे, पार्ट लोकल लोग भी करते थे, वहाँ वो भी करते थे, एक महात्मा बैठे हुए थे। एक्सरसाइज करने के बाद टूरिज्म डिपार्टमेंट मेरे पास जब आया तो मैंने वो सारी टूरिज्म से फाइल बनाई, आप रिकॉर्ड देख सकते हैं।
आप बिलीव नहीं करोगे, चीफ मिनिस्टर मुफ्ती साहब के पास फाइल गई, सारी लॉ डिपार्टमेंट से बैठ होकर एक्ट बनवाने के लिए सारी बातें की। वहाँ कोई ऐसा था नहीं, कोई पुजारी बारीदार सिस्टम नहीं था, क्योंकि वहाँ दिक्कत आती है कई जगह पे, जैसे वहाँ कटरा में जाती हुई है पुजारी बारीदारों के साथ। मैंने वहाँ जिस वक्त एक्ट रखा उनके आगे, मुफ्ती साहब के आगे, तो मुफ्ती साहब ने कहा नहीं ये नहीं बने, फाइल चली गई खामोश उसने। अब मेरी ख्वाहिश देखो या खुश, मेरी किस्मत, खुशकिस्मती देखो कि मेरे हाथ से चीज़ बननी थी। अयाज साहब चीफ मिनिस्टर बनकर यहाँ आ गए, तो मैं सभी को लेकर जाता था वहाँ, सभी मिनिस्टरों काम करवाने के लिए, कोई रोड के लिए, कोई टूरिज्म, कोई बिजली, इनको मैं वहाँ लेकर गया। जब मैंने इनको लेकर गया तो ये गुफा वहाँ हेलीकॉप्टर में दो तीन टूर लगाए ऊपर ही, और जहाज पे मैं और पंडित जी और ये बैठे हुए थे तीनों। तो मुझे कहते हैं, जब वहाँ पर एक थोड़ा सा फंक्शन करवाया हमने, इनागुरेशन वगैरह एक थी रखी हुई, बहाना तो वही था इनागुरेशन का। मुझे कहते हैं जी जगह कहाँ छुपी हुई थी, ये क्या है यहाँ पे? मैंने कहा जनाब ऐसे ऐसे हमारे देवी देवताओं की ऐसी जगह है, तैंतीस करोड़ देवी देवता है, शिवलिंग है, लोग आते हैं। कहते हैं इसको डेवलप करना चाहिए, कैसे, आप क्या चाहते हो? मैंने कहा इसकी डेवलपमेंट तभी हो सकती है कॉन्स्टिट्यूशनल बोर्ड बने तो। कहता वो कैसे, वो क्यों नहीं बना रहे? मैंने कहा जनाब वो फाइल तैयार थी मुफ्ती साहब। कहते कहाँ फाइल? मैंने कहा, कहता कल सेक्रेटरी में जाकर मेरी फाइल मेरे टेबल पे भेजो। आप बिलीव नहीं करोगे, आप रिकॉर्ड निकाल कर देखोगे, लास्ट एक्ट पास हुआ है, उसमें भी कुछ कठिनाइयाँ आई थी जिसमें, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद साहब ने अपने हाथ से पचास एक्ट पास होने थे। अब हम कहते हैं ना भोलेनाथ ने भी इनसे करवाना था। पचास एक्ट में एक ही एक्ट पास हुआ, आठ फरवरी को बिल पेश होना था, लेकिन उससे पहले उन्नीस जनवरी को किसी हालात में होना पड़ा, उसी बिल को हुआ, बाकी पचास एक्ट में से उनंजा एक्ट रह गए, ये पास हुआ था इनके हाथों से। तो ये इसकी एक भावना है। इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि आज की डेट में Jammu Kashmir के अंदर कोई भी हो, किसी भी मजहब का आदमी हो, चाहे वो हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, हर आदमी हमें अप्रोच करता है, हमारे पास कहता है कि गुलाम नबी आज़ाद जो है वो कैपेबल, उस, उसको स्टेट संभालनी चाहिए इस हालात में जो ड्यूटी बन चुकी है, जो हालात बने हैं।
जब हम बात कर रहे थे कि पार्टी कब अनाउंस होगी आपकी?
पार्टी के लिए देखिए ऐसा है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, अभी तो स्टेप पंद्रह बीस दिन, एक ही पंद्रह बीस दिन हुए हैं लिए हुए। अब इसमें पेपर वर्क तो होता है, कोई भी आपने इंस्टीट्यूशन बना, कोई भी आपने रजिस्ट्रेशन, अब जैसे आप जर्नलिस्ट, आप अपना ही देख लीजिए, अगर आपने न्यूज़पेपर कोई बनाना है तो आपने अप्लाई करना पड़ता है प्रेस का जो भी आपका है रजिस्टर आप, तो उसमें एक प्रोसीजर होता है, उसके डॉक्यूमेंट्स हैं, उसकी सारे कागज़ हैं, वो इन्होंने पेपर वर्क कर चुके हैं, कर रहे हैं।
जी। रजिस्टर न्यूज़पेपर।
और यहाँ तक मैं समझता हूँ पार्टी एक किस्म की आज़ाद साहब के नाम की पार्टी तो बनी गई है उसके कैडर के हिसाब से। अब मैं आपके द्वारा भी मैं लोगों से भी कहूँगा कि अब ये ग्रुप बन चुका है। आज़ाद साहब ने यहाँ कैटेग जब लोगों का जोश देखा, खुद कहा था कि आप, आप Jammu वाले भी बोलो, kashmir वाले भी, मैं क्या कॉमन नाम रखूँ, तो उन्होंने सबसे ली थी। मैंने भी आठ दस नाम भेजे, हो सकता है बाकियों ने भी भेजे, काफ़ी नाम आए थे, उसमें से जो वो चूज़ कर रहे हैं, पेपर वर्क उनका स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ तक हमारे, मुझे लगता है वो दो तीन दिन में छब्बीस सताईस अट्ठाईस को कभी भी वो आ सकते हैं। यहाँ वो पेपर वर्क एक तरफ कर देंगे, दूसरी तरफ यहाँ बैठकर लोगों के बीच में रख देंगे कि भाई ये हमने तैयारी कर ली है। और मैं समझता हूँ कि उस हमने वहाँ पेपर वर्क चलता रहे और यहाँ पे जो हमारी एक्सरसाइज है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या जहाँ पे भी है वो शुरू हो जाएगी। अब वैसे तो शुरू हो चुकी है, उसमें अब कोई देरी इस बात की तो है नहीं।
जुगल जी, आपने एक्स पीसीसी प्रेसिडेंट का जिक्र किया मीर साहब का, उन्होंने कहा कि जो मुद्दे आज़ाद साहब ने उठाए हैं और जिनके लिए वो कमिटमेंट कर रहे हैं, चाहे वो स्टेटहुड का हो, लैंड का हो, जॉब्स का हो, तो ये तो सब कांग्रेस के मुद्दे हैं, आज़ाद साहब कहाँ से इसकी ओनरशिप ले रहे हैं, ये तो उनसे चुराए हुए मुद्दे हैं। तो इस पे आपका क्या कहना?
देखिए अरुण जी, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। मैंने पहले ही आपको कहा कि दिल्ली वाले Jammu Kashmir को ट्रायल ही रखते थे, हमारी जो पार्टी है। जैसे मैंने प्रेसिडेंटों की बात की, अभी वाला प्रेसिडेंट ले लो, पहले वाला ले लो, पुरानी पार्टी।
आपकी पुरानी पार्टी, हम
तो दिल्ली में एक सिस्टम है कि वो Jammu Kashmir को सीरियस कभी लिया नहीं, जो मैं समझता हूँ, मेरी जो सोच है, हो सकता है मैं कहीं गलत हूँ। लेकिन वहाँ अगर कहीं पे मॉनिटर करता था कोई इशू को, अगर पर्टेन एक्सरसाइज करता था, कोई भी इशू हो, चाहे कोलेशन बनानी है तब, अलग असेंबली में इलेक्शन लड़वानी है तब, आप कोई पीरियड देख लीजिए 87 के बाद जो मैंने जो मैंने अपने जहन से देखा है, 87 की इलेक्शन हुई तो तब भी आज़ाद साहब की राय ली जाती थी, आज़ाद साहब से आइडिया लिया जाता था, लेकिन करती आ जाकर दिल्ली वाले थे। जब यहाँ पे कोई और इशू आता था, जैसे अर्थ क्यू का आया, कोलिशन सरकार का आया, मैनिफेस्टो बनाना है, ये कहना है कि भाई पार्टी के अंदर जो कॉमन बजट, कॉमन जो क्या क्या डेवलपमेंट करनी है, वो सारा चाहे चीफ मिनिस्टर मुफ्ती साहब भी थे, लेकिन राय इनकी चलती थी।
मैं
इनको थिंक टैंक माना गया है, ये तो पूरे हिंदुस्तान में करते थे, लेकिन यहाँ Jammu Kashmir तो उनकी अपनी स्टेट थी।
हिंदुस्तान में माना जाता
जो ये कह रहे हैं कि हमारा चुराया, इन्होंने चुराया नहीं है, ये वहाँ छोड़ी है किताब, वो पढ़े उस किताब को, लेकिन इनके जहन में जो किताब है वो ना मीर पढ़ सकता ना मैं पढ़ सकता हूँ। उनको उनके जहन में ये है कि वो ऑलरेडी इस लाइन, लाइन पे लड़े हुए हैं वहाँ पर हाउस के अंदर। उन्होंने जिद कर कर वहाँ पर जो जिस तरीके से बहस की थी, मेरे ख्याल कोई नहीं कर सकता। मैं ये लगता था कि कई मिनिस्टरों को तो कहते थे आप बैठ जाओ, आपको मालूम नहीं है, जिस वक्त पाँच अगस्त 2019 की बहस हुई है।
जी। हम्म।
और उस एंगल से सारे जो मुद्दे बने हैं, जो वो कह रहे हैं, वो मुद्दों की फाइल उनके पास है, लेकिन जहन इनका था, गुलाम नबी आज़ाद साहब का। मुद्दे मुद्दे इनके बनाए हुए थे, जो इशू को वो कैसे स्टेट के अंदर हैंडल करना है। Jammu Kashmir वो तो पूरे देश को करते थे, Jammu Kashmir तो उनकी ग्रिप में उस वही राय देते थे। आज मैं जहाँ तक समझता हूँ कि यहाँ तक उन्होंने अपनी पब्लिक मीटिंग के अंदर क्लियर कहा, उन्होंने सारी बातें कही, फिर उन्होंने बताया कि अगर 370 को अगर वापस लाना हो, 370 का जैसे इशू इंपॉर्टेंट इशू था, उन्होंने कहा लाना हो तो जब तक हिंदुस्तान के अंदर टू थर्ड मेजॉरिटी ना हो किसी की पार्टी के पास, वो हो ही नहीं सकता। दूसरा उन्होंने कहा कोई दूसरी पार्टी अभी ला भी नहीं सकती है। फिर अपने लिए भी कहा कि मैं तो वहाँ से निकल आया हूँ, अब तो मैं अपना नया रास्ता, नया सफ़र शुरू कर रहा हूँ। लेकिन इशू अगर देखा जाए तो उनके थ्री सेवेंटी के साथ जुड़ता हुआ है। स्टेट तो वापस लेनी है, वो तो चलो आ गया कॉमन एक सेंटेंस आ गया, झूठी तो बनाई, गलत बनाई है बीजेपी ने, वो तो सभी मानते हैं, हम भी मानते हैं, आप भी मानते हो।
370 की बात थी, 370 तो ऑलरेडी 47 के बाद आज तक 370 आस्ता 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 सारा क्रश हो चुका था। जैसे 370 के अंदर प्राइम मिनिस्टर था, सदर रियासत था, ये सारी बैकबोन इसकी मजबूती थी कि भाई 370 के अंदर ये सारा 370 उनको मजबूत रखता था। अब तो 370 सिर्फ 3-4 चीज़ें रह चुकी थी, बाकी तो 90% तो ख़त्म हो चुका था। आज की डेट में उन्होंने उन्हीं चीज़ में से जैसे जो चीज़ वो कह रहे हैं उन्होंने वो अभी भी क्लियर नहीं है। जहाँ तक भी कांग्रेस का तल्लुक है, कांग्रेस पार्टी का तल्लुक है, Jammu के अंदर अलग बात है, मीर साहब कुछ कहेंगे, रमन बाला जी कुछ कहेंगे, लेकिन इन्होंने जो चीज़ पकड़ी है, इन्होंने कहा कि पहले ये सारी चीज़ें दिल्ली ओपनली पब्लिक के कहा कि मैं रियासत की खुशहाल खुशहाल देखना चाहता हूँ, यहाँ जो बेरोज़गारी बढ़ रही है मैं उसको ख़त्म करना चाहता हूँ। उन्होंने तीनों इशू को टच किया है। उन्होंने कहा एक तो यहाँ स्टेटहुड वापस हमने लेनी है, दूसरा उन्होंने कहा ये भी ये जो कहा है कि यहाँ बाहर का आदमी यहाँ ज़मीन नहीं खरीदेगा, ये तो 370 पे था, इसमें तो आप कहो कि 370 सिर्फ वर्ड ही इस्तेमाल करना है ना, तो 370 तो था। अब जैसे आप गेट पे आ जाते हो, मैं कहूँ जी आपको नमस्ते भी कर सकता हूँ, भाई साहब भी कह सकता हूँ, नाम लूँगा तो अरुण है, नाम ना लूँ तो तब भी तो भाई साहब है ना। 370 का ही एक किस्म का ये हिस्सा उसको मानकर आप देख सकते हैं कि हमारी जो हमारी ज़मीन की रख रखाव होना चाहिए, बाहर का नहीं लेना चाहिए। दूसरी उन्होंने कहा कि यहाँ बाहर का आदमी नौकरी ना मांगे, ना ले, तो इससे बड़ी और क्या वो चीज़ें टच है। लेकिन उन्होंने कहा क्लियर जहाँ तक 370 का ताल्लुक है, जब तक टू थर्ड मेजॉरिटी ना हो वहाँ तक आ नहीं सकता है। सुप्रीम कोर्ट में इशू चल रहा है, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, वहाँ क्या हालत है वो भी आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। इसलिए मैं समझता हूँ कि जहाँ तक आज उन्होंने जो एक स्टेप उठाया है, किन हालात में उठाया, किन वजहों से उठाया, वो आप सब जानते हैं। लेकिन आज जो उन्होंने मन बनाया है उसके लिए रियासत Jammu, जो जुटी jammu kashmir की जो जनता है वो खुश है। ये ठीक है कुछ लोगों को तकलीफ़ है, जैसे हमारी पार्टी के अंदर अब जो पुरानी पार्टी है उसके अंदर एक दो आदमी हैं। अब जैसे मान लो पीसीसी प्रेसिडेंट जो नया बना हुआ है, वहाँ भी गया था, आपने जैसे मुझसे कहा, मैं कई दफ़ा सोचता हूँ कि हमने भी मिनिस्ट्री की, हम भी सरकार में रहे हैं, लेकिन हम कॉन्स्टिट्यूंसियों के मिनिस्टर नहीं थे। मुझे आप कहीं पे ले जाओ, कहीं पे भी jammu kashmir के अंदर मैं कोई अपनी बहादुरी नहीं कहता हूँ, कहीं पे भी खड़ा हो जाओ, कोई मेरे पर उंगली नहीं उठाएगा jugalkishore ने ये काम मैं गया था इसने नहीं मेरी बात सुनी या काम नहीं किया है। मैं कई दफ़ा गुलाम नबी आज़ाद साहब के पास खड़ा होता हूँ, वहाँ डेपुटेशन आता है, मैं पीछे अपने आप को कर लेता हूँ, क्योंकि जब मैं खड़ा होता हूँ तो कोई कहता है जनाब जुगल जी आए थे, जुगल जी ने फलाना काम हमारा किया है। मैं पर तीन दिन पहले, मैं अभी आप परसों बताऊँ, मतलब अगर आपने सोशल लाइफ में आना है, पॉलिटिकल लाइफ में आना है, पावर आपके पास आए तो इस किस्म का आदमी को बनना चाहिए। मैं परसों सेक्रेटरी गया था होम कमिश्नर के पास, तो बाहर मैं भी किसी से दो चार मिनट के लिए बाहर खड़ा था, एक ऑफिसर ने मुझे कहा, मैं नहीं जानता था उसको, उसने कहा जनाब मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। मैंने समझ नहीं आई किस क्या बात की, कहते मेरा आपने काम किया। मैंने कहा हो सकता है कहीं नौकरी में मैंने इसकी मदद की हो। फिर वो कहता है नहीं मेरे घर का ये काम था, ये आपने किया है। हमें खुशी होती है कि हम वो कोई हम कहे। कई दफ़ा डेपुटेशन आते हैं आज़ाद साहब के सामने, कहते हैं जनाब जुगल जी ने फलाना काम किया था। मैं सोचता हूँ हो सकता है ये उसने नहीं किया हो, तो ये आदमी ने करना चाहिए। आज मैंने इसलिए ये बात आपको बताई, बनिहाल वाला एमएलए डिस्ट्रिक्ट जो हमारा पीसीसी का प्रेसिडेंट अभी जो बना हुआ है, जो पार्टी छोड़कर आए हैं, वहाँ वो डोडा बड़े रामबन डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है। अभी तीन दिन पहले उसने वहाँ पब्लिक मीटिंग पब्लिक मीटिंग का अरेंज किया था रामबन में, पचास लोग वहाँ बैठे हुए थे। तो मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ,
जुगल ये बातें तो खैर होती रहेंगी, लेकिन मेरा जो कहने का मतलब है कि आपका जो पॉलिटिकल एजेंडा है, इस पॉलिटिकल एजेंडे को आप इलेक्शन से पहले पूरा करना चाहेंगे या इलेक्शन के बाद करेंगे?
हाँ नहीं, एक तो पहले तो सिंपल सी बात आ जाती है कि आप ये जो एजेंडे की फाइट होती है, जो मैं जितने भी प्रोग्राम होते हैं, एक पार्टी उस प्रोग्राम को लेकर चलती है।
जी।
पावर से पहले भी कुछ चीज़ें मनवाई जाती हैं, कुछ पावर के बाद भी मनवाई जाती हैं। अब ये सारी उस वक्त चीज़ें होंगी जिस वक्त हमारा रजिस्ट्रेशन हो जाएगी, जिस वक्त हम फील्ड के अंदर एक पार्टी के नाम से बाहर निकलेंगे, उसमें हमारा रोल रहेगा कि हमने इस इस चीज़ को किस तरीके से पार्टी जो इस वक्त मौजूदा सरकार है उससे कैसे लड़ना है, कैसे झगड़ना है, किस किस तरीके से फिर लोगों के बीच में हम चले जाएंगे कि कुछ लोग, कुछ चीज़ें ऐसी आती हैं कि जो लोगों से पावर लेकर बनाई जाती हैं। जैसे मान लो कोई एक्ट को चेंज करना है, जब तक आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल फॉर्म नहीं होगा, आप इलेक्ट वहाँ नहीं हाउस होगा तो आप नहीं बना सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बिफोर इलेक्शन हम फाइट करेंगे वहाँ पर, फाइट में जैसे हमारी होगी कि कैसे हमने मुखालफत करनी है।
छोटे सा सवाल है कि इलेक्शन पहले या स्टेटहुड पहले?
नहीं, हमारी तो मांग तो पहले है स्टेटहुड की। इलेक्शन तो हम कह रहे हैं कि स्टेट के बिना तो फ़ायदा कुछ नहीं इलेक्शन का, वो तो हमारी है फाइट। और स्टेट अगर हम नहीं बनाएंगे, इलेक्शन करवाते भी हैं तो को, हालांकि जहाँ तक देखा जाए ये यूटी कोई ये यूटी बनाने वाली जगह नहीं थी। कहाँ kashmir वैली कितनी, हमने देखा यूटी छोटी है, चंडीगढ़ यूटी है छोटी सी है, दिल्ली यूटी है छोटी है। ये इन्होंने किस ढंग से की, क्योंकि उस पार्टी ने जिसने 370 को चेंज करना था उसका एक बड़ा बड़ी देर का एक एजेंडा था, तो उन्होंने क्रश करते करते सबको ही क्रश कर दिया है। आज की डेट में देखें जो हमारे साथ जाती हुई है उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। जैसे हाउस के अंदर जिस तरीके से उन्होंने प्लीड किया, आज़ाद साहब ने प्लीड किया था, अपना दुखड़ा सुनाया था कि ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि स्टेट से आप यूटी बना रहे हैं, अगर आपने कोई एक्ट चेंज करना है, कोई चीज़ करनी है, वो कर सकते हो आप, करो आप वो कानून कानून को देखकर। लेकिन कहीं कहीं उनकी भी त्रुटियाँ हुई हैं, गलतियाँ हुई हैं, वो मैं उसमें डेप्थ में नहीं जाना चाहता। लेकिन जहाँ तक हमारा स्टेट का ताल्लुक है, स्टेट की चाहिए तो यही है कि दिल्ली वालों को भी जैसे आल पार्टी की मीटिंग हुई थी जब प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठे थे, सभी लोग थे, तब भी इन्होंने यही सभी पार्टी ने कहा था कि आप पहले हमें स्टेट वापस दीजिए, हम इलेक्शन में जाएंगे। अब ये डिपेंड करता है कि दिल्ली का एटीट्यूड क्या है, लेकिन उसके लिए फाइट तो रहेगी रहेगी।
जुगल जी, आपको क्या लगता है कब तक इलेक्शन होंगे? आप तो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, लीडर हैं,
देखिए अरुण जी, एक तो आठ साल, हाँ, एक तो अरुण जी आठ साल से इलेक्शन नहीं हुई है, लोग परेशान हैं।
पॉलिटिकल सोच रखते हैं आप।
आप मैं कल का सेक्रेटरी मैंने जैसे बता रहा था, वहाँ पचास ओपीडी है, वहाँ पचास लोग बड़ी मुश्किल से जाते हैं। मुलाजिम परेशान है, दुकानदार परेशान है, बेरोज़गार परेशान है, जितने जितने डिपार्टमेंट में जो डेली वेजेस हैं दूसरे सब परेशान, आप देख रहे हो रोज़ इधर धरने होते हैं। उस ढंग से देखा जाए फर्स्ट फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि ये हालांकि सेंसिटिव स्टेट है, चारों तरफ हमारे बॉर्डर हैं, यहाँ पॉलिटिकल गवर्नमेंट होनी चाहिए। वो आठ साल से बिछड़ी हुई है, तीन साल तो गवर्नर रूल को इतना लंबा गवर्नर रूल जो LG का रूल चलता नहीं है। अब मैं समझता हूँ कि जो एक्सरसाइज तो इन्होंने शुरू की, अब देखिए दिल्ली की तरफ से भी कताई है। अब इलेक्शन डिलिमिटेशन ही इन्होंने कर सॉरी इसकी करनी थी, आ, आ, जो इलेक्ट्रो रोल बनाना था या डिलिमिट जो भी इन्होंने जो फॉर्म बनाया था कि नई असम्बली बनाने के लिए, इतना लंबा समय कोई भी बने तो मेरे ख्याल विद इन सिक्स मंथ बन जाता है।
इलेक्टोरल।
ये डेलिबरेटली इन्होंने डिले किया था। अब भी कई दफ़ा जो आपने सवाल पूछा है तो मैं कहूँ कि इलेक्शन पहले कब हो जाएगी। अब हम भी बोलते बोलते जैसे जितनी इन्होंने एक्सरसाइज की है, कई दफ़ा लगता है कि अप्रैल में हो जाएगी, लेकिन फिर भी हम शक करते हैं कि इनकी नीयत ठीक नहीं है। जब तक दिल्ली की नीयत ठीक नहीं होगी, क्लैरिटी नहीं होगी, तब तक ये नहीं जाएंगे उस तरफ, क्योंकि वो अपना कुछ उनके जहन में कुछ और चीज़ है कि क्योंकि वो आ, जिस तरीके से उन्होंने किया वो गलत किया है। अब वो सोचते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि कुछ मजबूत वहाँ आ जाए तो हमारे लिए परेशानी बन जाए, लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि हमें होप है कि अब मार्च अप्रैल तक इलेक्शन हो जाए।
धन्यवाद जुगल जी हमसे बातचीत करने का, और आपने बहुत सी चीज़ों पर रोशनी डाली कि कब आप लोगों की पार्टी बनने जा रही है या अनाउंस होने जा रही है और क्या एक्सरसाइज चल रही है।